हेलो Goenkans, आज की हिंदी की कक्षा में आपका विषय है आओ सूर्य नमस्कार करें। आपकी पाठ्यपुस्तक सुनहरी धूप भाग पाँच से हम पढ़ेंगे बहुत हुआ काम अब करो आराम, पृष्ठ संख्या सत्तर से। बच्चों, सूर्य नमस्कार से आप क्या समझते हैं? जब आप सुबह सोकर उठते हैं, उसके बाद जो आप व्यायाम करते हैं, उस व्यायाम को हम सूर्य नमस्कार कहते हैं। उस व्यायाम की बारह स्थितियां हैं। सूर्य नमस्कार हमारे शरीर को निरोग बना देती देता है। ये पूरी प्रतिक्रिया अत्यधिक लाभकारी है। इसे करने से शरीर का आलस्य दूर हो जाता है और चुस्ती फुर्ती का संचार होता है। शरीर के विभिन्न अंगों के दर्द दूर होकर उनमें जान आ जाती है। गर्दन, फेफड़े तथा मांसपेशियां सशक्त हो जाती हैं। शरीर की फालतू चर्बी कम होकर शरीर हल्का फुल्का हो जाता है। सूर्य नमस्कार का अभ्यास बारह स्थितियों में किया जाता है। आइए हम उन बारह स्थितियों के बारे में जानते हैं। सूर्य नमस्कार की बारह स्थितियां हैं जो हमारे हमारे शरीर को निरोगी बना देती हैं, या यानी हमारा शरीर जो है वह स्वस्थ रखती हैं। ये पूरी प्रतिक्रिया अत्यधिक लाभकारी है। सूर्य नमस्कार की जो स्थितियां हैं, आइए मैं विस्तार से आपको उनके बारे में बताती हूँ। सबसे पहली स्थिति है, दोनों हाथों को जोड़कर सीधे खड़े हों, आंखें बंद करें, पैर एक दूसरे से छूने चाहिए। दूसरी स्थिति है, सांस भरते हुए दोनों हाथों को कानों से सटाते हुए ऊपर की ओर तानें तथा भुजाओं और गर्दन को पीछे की ओर झुकाएं। तीसरी स्थिति में सांस को धीरे धीरे बाहर निकाल लेते हुए आगे की ओर झुकें। हाथ गर्दन के साथ कानों से सटे हुए हों। नीचे झुककर पैरों को दाएं बाएं पृथ्वी पर स्पर्श कराएं, यानी कि झुकें आप जमीन पर। घुटने सीधे रहें, माथे से घुटनों का स्पर्श करें। स्पर्श करने का मतलब होता है छुएं। चौथी स्थिति में आपको क्या करना है, आपको इस स्थिति में सांस को भरते हुए दाएं पैर को पीछे की ओर ले जाएं, छाती को खींचकर आगे की ओर तानें, गर्दन को अधिक पीछे की ओर झुकाएं, टांगें सीधी तनी हुई पीछे की ओर खिंचाव वाली स्थिति में हो और पैर का पंजा खड़ा हुआ हो। इस स्थिति में कुछ समय तक आपको रुकना है। पांचवी स्थिति जो आती है हमारी, वो सांस को धीरे धीरे बाहर निकालें, फिर दोनों पैरों को पीछे धकेलें, दोनों पैरों की दोनों एड़ियां मिली हों, शरीर को पीछे की तरफ खींचें, काम कम, कमर को अधिक से अधिक ऊपर उठाएं, गर्दन को नीचे करें और थोड़ी गले से मिलाएं। छठी स्थिति हमारी है, सांस भरते हुए शरीर को पृथ्वी के समानांतर सीधा लिटाएं और पहले घुटने, छाती और माथा पृथ्वी पर लगा दें।
कमर को थोड़ा ऊपर उठा दें, सांस छोड़ दें, सांसों की।